नमस्कार दोस्तों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो से जस्ट पहले सीरियल एडर और पैरेलल एडर को इन डिटेल डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे look ahead carry adder. यानी अगर मैं इस इंग्लिश की हिंदी बनाऊं तो मैं बोलना चाहता हूं कैरी की तरफ बढ़ो, कुछ ऐसा एडर है। कैरी ही दोस्तों एक मेन प्रॉब्लम है। अगर हम किसी भी पोजीशंस की एडिशन करेंगे, बिट पोजीशंस की एडिशन करेंगे और अगर उस पोजीशंस की कैरी को पैरेलली जनरेट कर पाऊँ तो definitely in a single step हम लार्ज नंबर ऑफ बिट्स को पैरेलल एडर्स की हेल्प से ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले लुक अहेड कैरी एडर्स के की पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट है, this is the fastest adder among all the adders present in your syllabus, that is serial adder, parallel adder, LAC adders. तो इन तीनों में जो LAC adder है वो सबसे फास्टेस्ट है। दूसरा जो की पॉइंट है दोस्तों वो ये है कि जनरेट पैरेलल कैरी, यानी जो ओवरऑल कॉन्सेप्ट है वो यही है कि जो आपका पैरेलल एडर था इसमें आपके एक फुल एडर को उससे पहले फुल एडर का जो कैरी आउटपुट था उसका वेट करना पड़ता था, तभी वो अपना काम कर सकता था। लेकिन इसमें क्या है, इस कैरी को हम पैरेलली जनरेट करेंगे ताकि एट ए टाइम एक सिंगल स्टेप में सबका एडिशन हो सके और हमें तुरंत आउटपुट मिल सके। थर्ड जो पॉइंट है दोस्तों, no dependency on successive full adders. ये आपने पैरेलल एडर्स का वीडियो अगर देखा है तो वहाँ पता किया होगा कि उसमें जो सक्सेसिव एडर्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते रहते हैं, यानी जब तक पहले फुल एडर्स की कैरी आउट नहीं निकल के आएगी तब तक नेक्स्ट फुल एडर्स एडिशन नहीं कर पाता था। तो यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं general circuits of LAC adders. तो यहाँ पे मैंने इन जनरल यहाँ पे circuit diagram ड्रॉ किया है। ये ए ऑफ आई यानी ए आपका वो वेरिएबल है जिसे आप ऐड करना चाहते हैं, बी दोस्तों आपका सेकंड वेरिएबल है जिसे आप ऐड करना चाहते हैं in terms of I. I आपका कोई भी इंटीजर वैल्यू हो सकता है। बेसिकली किसी भी बिट्स की पोजीशंस को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आई जीरो है तो वो लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स है, आई आपका कोई मैक्सिमम इंटीजर नंबर होगा तो वो आपका मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये जो सर्किट है दोस्तों ए ऑफ आई और बी ऑफ आई, इसका एक्सोरिंग ऑपरेशन है, ये आपका पी ऑफ आई है। तो ये हमने लिखा P of I that is equal to A of I XORing with B of I, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, पी ऑफ आई और ये जो सी इनपुट है आपका कैरी इनपुट, ये फिर से आपका एक्सोरिंग ऑपरेशंस में है और फाइनली आपका सम मिल जाता है। तो इसको क्या बोलेंगे, P of I XORing with C of I. तो I hope ये आपको समझ आ चुका है और ये एक्सप्रेशन भी समझ आ चुका है।
अब दूसरा है दोस्तों यहाँ G of I. G of I का मतलब होता है दोस्तों जनरेटिंग कैरी, ठीक है, और पी ऑफ आई का मतलब होता है प्रोपगेटिंग। तो जी ऑफ आई यहाँ क्या है, ए ऑफ आई और बी ऑफ आई का एंड ऑपरेशन है, इसका जो आउटपुट है उसको मैं जी ऑफ आई से रिप्रेजेंट करता हूँ। तो ये हमारा बन गया दोस्तों A of I and operation with B of I. अब पॉइंट ये है दोस्तों कि पी ऑफ आई और जो सी ऑफ आई है, एक बार एक्सोरिंग हुआ, फाइनली मुझे सम मिल चुका है, लेकिन अगर मैं इन दोनों का एंड ऑपरेशन करूं और जी ऑफ आई के साथ उनका और ऑपरेशन करूं तो फिर मुझे C of I plus one मिल जाता है। आप देखोगे ये बहुत इंटरेस्टिंग है, धीरे-धीरे आपको सब समझ आएगा कि पूरा इंटेंशन यही है कि जो कैरी जनरेट होगी उसको पैरेलली जनरेट करो, ताकि बहुत सारे जो पैरेलल एडर्स में फुल एडर यूज करने, अ, होते हैं उनको वेट ना करना पड़े। तो जी ऑफ आई एक इनपुट बना, यहाँ पी ऑफ आई और आपका जो सी ऑफ आई है एंड ऑपरेशन से पास होते हुए दूसरा इनपुट बना और इसको फिर हमने और गेट से पास करा दिया। So this is C of I plus one that is equal to P of I and operation C of I आपके सामने है, और operation with G of I. अब दोस्तों पॉइंट ये है कि मैं इस जर्नल, अ, एग्जाम्पल्स को थ्री बिट पैरेलल एडर से समझाना चाहता हूँ। थ्री बिट पैरेलल एडर्स का मतलब होगा कि आपका जो ए और बी वेरिएबल है उनके पास सिर्फ थ्री बिट्स हैं। जो लिस्ट सिग्निफिकेंट्स है उसको जीरो पोजीशन मानते हैं, फिर आपकी वन पोजीशन, फिर आपकी टू पोजीशंस, यानी आई की वैल्यू होगी दोस्तों जीरो वन एंड टू। तो ए जो है ये इसके पास तीन बिट्स हैं, that is A two, A one, A naught. B जो है ये इसके पास तीन बिट्स हैं, that is B two, B one, B naught. अब आई को जब जीरो पुट करेंगे तो दोस्तों इन जनरल जो हमने यहाँ डायग्राम की हेल्प से फार्मूला लिखा है या जो, अ, एक्सप्रेशंस लिखे हैं उसको आप एलोबरेट करो। I zero it means P naught आप निकाल लोगे, that is A naught XORing B naught, बिल्कुल ठीक है। अब जी नोट भी निकाल लोगे, A naught and operation with B naught. Similarly आप क्या करेंगे, एस नोट भी निकाल लेंगे, P naught XORing with C naught. C naught क्या है, सी नोट है दोस्तों आपका इनपुट कैरी, जो कि नॉर्मली हमारा जीरो मान के चलते हैं। अब इसके बाद क्या है, यहाँ पे हम जीरो पुट करेंगे तो C zero plus one that is C of one हो गया, राइट। ये क्या बनेगा दोस्तों, P naught and operation C naught और ऑपरेशन विद जी नोट, ये आपका सी वन बन गया, राइट। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, I th equal to zero, यानी आप लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स का एक्सप्रेशन निकाल चुके हो और इसको दोस्तों आप यहाँ पे रिप्रेजेंट करा दीजिए। ये आपका ए नोट आपके पास अवेलेबल रहेगा, बी नोट आपके पास अवेलेबल रहेगा क्योंकि ये इनपुट वेरिएबल्स का लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स है।
फिर दोस्तों इसको एक्सोरिंग से पास कराओगे पी नोट बन गया, ठीक है। इसको एंड गेट से पास कराओगे जी नोट बन गया, राइट। अब इसके बाद आपको चाहिएगा सी वन। सी वन क्या होगा, पी नोट सी नोट का एंड ऑपरेशन, ये आपका पी नोट है। सी नोट आपको ऑलरेडी गिवन होता है जो कि नॉर्मली जीरो होगा, राइट। तो ये आपका एंड गेट से पास करा दिया। ORing with G naught, G naught already आ चुका है, इसके साथ ओरिंग करा दिया। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सी वन मिल चुका है। अब इसके बाद आईएथ पे जो आपकी, अ, कैरी आउट है वो सी वन है, वो मिल चुकी है। अब जो सम आउटपुट है वो होगा P naught XOR operation with C naught. C naught already given होता है, पी नोट आपने एक्सोरिंग से निकाल चुके हो, सी नोट पी नोट का XORing operation that is S naught. तो जो लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स है वो ऑलरेडी सोल्व हो चुकी है। अब दोस्तों बात करते हैं I one की। I one के केस में पहले पी वन निकलेगा, that is A one XOR operation with B one, फिर जी वन निकलेगा, A one XOR operation B one, फिर एस वन निकाल लीजिए, P one XOR operation with C one, फिर आप C I plus one, I क्या है वन, तो ये बनेगा one plus one that is two, तो सी टू बनेगा दोस्तों P one and operation C one plus G one, ठीक है, प्लस कह लीजिए, वैसे, अ, टेक्निकली इसको और ऑपरेशन कहते हैं। तो अब इसका आप सर्किट बना लीजिए। इसका मतलब least significant bits already add हो चुकी है और यहाँ से जो आपका कैरी निकलेगा वो सी वन निकलेगा। सी वन ऑलरेडी आप निकाल चुके हो, यानी जो आपका ए वन बी वन, अ, जो बिट्स हैं इसको ऐड करने से पहले ही इस बिट्स के कॉरस्पॉन्डिंग जो कैरी जनरेट होगा वो आपने ऑलरेडी निकाल लिया है। तो इसका मतलब आपने कैरी को भी पैरेलली जनरेट कर लिया है। तो इस पोजीशंस पे जो फुल एडर होगा अब उसे वेट नहीं करना पड़ेगा, उसके पास सी वन ऑलरेडी अवेलेबल है, A one B one already available है, तो वो उसको तुरंत ऐड करेगा। तो इसका सर्किट बना लीजिए, A one B one XORing करा लिया, पी वन मिल गया, एंड ऑपरेशन करा लिया, जी वन मिल गया। अब इसके बाद दोस्तों जी वन भी आ चुका है, पी वन भी आ चुका है, एस वन देख लीजिए। एस वन क्या होगा, पी वन, पी वन यहाँ पे है, इसको मैंने यहाँ लिख दिया। C one already previous step से निकल चुका है, यानी यहाँ से तो पी वन सी वन इसका एक्सोरिंग एस वन यहाँ से आ चुका है, यानी जो ये जो पोजीशन है इसके कोरस्पॉन्डिंग सम आपने निकाल लिया है। अब पॉइंट है कि इस पोजीशंस पे कैरी आउट कैसे जनरेट करेंगे जो नेक्स्ट बिट्स के लिए, अ, पैरेलली जनरेशंस का काम करें। तो ये देख लीजिए दोस्तों, सी टू क्या है, P one and operation C one plus G one, C one already ये है दोस्तों, इसको आप यहाँ लिख दीजिए C two is equal to P one and operation with C one, C one की दोस्तों यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, P naught and operation C naught plus G naught, यहाँ पे फाइनली जी वन। इसको दोस्तों सोल्व कर लीजिए, this is P one, this is P naught, This is C naught, फिर बनेगा दोस्तों P one G naught and G one, right. तो जो सी टू है इसका जो सर्किट बना वो बना दोस्तों P one P naught C naught, इनका एंड ऑपरेशन ये है दोस्तों P one P naught C naught and operation. फिर दोस्तों बनेगा P one G naught, P one already आ चुका है, जी नोट उससे भी पहले आ चुका था, तो वो सारे अवेलेबल होंगे, इनका एंड ऑपरेशन। फिर दोस्तों जी वन, जी वन इस स्टेप से पहले हम निकाल चुके हैं, फिर ये जी वन आ चुका है, यहाँ ये जी वन है दोस्तों। इन तीनों का क्या किया हमने, एंड ऑपरेशन एंड, और ऑपरेशन, सॉरी और ऑपरेशन से आपको क्या मिला, सी टू, यानी ये आपको सी टू मिल चुका है। अब दोस्तों फाइनली ये जो पोजीशंस है इसको भी हमने ऐड कर लिया है। अब इस पोजीशन से जो आपकी कैरी आउट निकली वो क्या निकली, सी टू, और वो सी टू कहाँ ऐड होती है, ये जो A two, A two, B two और सी टू इसमें जाके ऐड होगी। तो इसका मतलब जो थर्ड, अ, पोजीशंस है आई इक्वल टू टू के लिए, अब वो देख लेते हैं आई इक्वल टू टू के लिए क्या बनेगा, पी टू क्या है, A two B two, XOR operation, XOR करा लिया, ये पी टू बन गया, एंड ऑपरेशन करा लिया, ये जी टू बन गया। अब दोस्तों एस टू क्या होगा, एस टू है आपका P two XOR operation C two, C two already पहले स्टेप से, यानी ये सी टू ऑलरेडी निकाल चुके हैं, इसका मतलब एस टू निकालने के लिए सी टू की जो रिक्वायरमेंट होगी, सी टू ऑलरेडी अवेलेबल था, तो डेफिनेटली पी टू सी टू का एक्सोरिंग ऑपरेशन एस टू निकल जाएगा। अब पॉइंट आता है सी थ्री, यानी नेक्स्ट जो आपकी कैरी आउट होगी उसका क्या ग्राफ, उसका क्या बनेगा एक्सप्रेशन, तो ये देख लीजिए, ये सी थ्री है, P two into C two, C two की वैल्यू पुट कर दीजिए, ये पी टू है दोस्तों, और सी टू क्या है, this is P one and operation C one ORing with G one, ये आपका सी टू आ चुका है, और ये सी टू यहाँ पुट भी कर दिया, प्लस आपका क्या होगा जी टू, प्लस कह लीजिए और ऑपरेशन कह दीजिए। तो इसके बाद इसको सोल्व करें। अब सी वन क्या है दोस्तों, सी वन ऑलरेडी ये है, इसकी वैल्यू फिर से पुट कर लीजिए, पी टू पी वन और पी वन यहाँ सी वन पुट कर दीजिए, तो ये बन जाएगा दोस्तों आपका P two and operation C naught plus G naught plus G one plus G two. जब इसको कंप्लीट सोल्व करेंगे तो दोस्तों ये बन जाएगा P two P one P naught C naught plus, अब बनेगा दोस्तों आपका P two P one G naught, फिर बनेगा दोस्तों आपका पी टू जी वन, फिर फाइनली बनेगा आपका जी टू, यानी चार आपके इनपुट्स होंगे। तो ये देख लीजिए दोस्तों, P two P one P naught C naught, P two P one P naught C naught already सब अवेलेबल हैं, निकल चुके हैं, तो डेफिनेटली ये सब यहाँ पे अवेलेबल होंगे।
दूसरा जो है दोस्तों P two P one G naught, P two P one G naught, इसका भी एंड ऑपरेशन से पास करा दिया। थर्ड है दोस्तों P two into G one, P two into G one, P two यहाँ से निकल चुका है, जी वन बहुत पहले निकल चुका था, plus G two, G two already आ चुका है, इसका हमने क्या किया, ओरिंग करा दिया और यहाँ पे सी थ्री निकाल लिया। तो दोस्तों इस तरीके से Look ahead carry adder में क्या करते हैं कि जो भी आपकी पोजीशंस है, जैसे लिस्ट सिग्निफिकेंट्स है, तो इसके बाद जो ये फर्स्ट पोजीशंस की जो बिट्स ऐड होंगी उसमें जो कैरी होगा उसको हम पैरेलली जनरेट कर लेते हैं। यानी जब भी A one B one available होगा उसी टाइम पे इस पोजीशंस के कोरस्पॉन्डिंग कैरी इनपुट भी अवेलेबल हो जाएगा और आपके जो सक्सेसिव फुल एडर्स थे पैरेलल एडर्स में उनको वेट नहीं करना पड़ेगा, यानी इस सिचुएशंस में। तो ये जो कैरी जनरेट होती थी इस कैरी के लिए ही हमने इस सर्किट का यूज़ किया है और इसीलिए इसको बोलते हैं लुक अहेड कैरी, यानी कैरी की तरफ देखो, कैरी को अगर आप पैरेलली जनरेट करा पाए तो फिर आपके फुल एडर्स को वेट नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये जो सेक्शन है मिडल वन, ये है आपका लैक सर्किट, लैक सर्किट और कंप्लीट है दोस्तों आपका LAC adder for the 3 bits. अब पॉइंट ये है दोस्तों कि इसमें कितने टाइम के बाद आपको आउटपुट मिल जाएगी, चाहे कितने भी बिट्स हों, यानी 1 टीपीडीज के बाद आपको ये आउटपुट मिल जाएगी, 1 मोर टीपीडीज के बाद आपको ये सारी आउटपुट मिल जाएगी, 1 मोर टीपीडीज के बाद आपको ये आउटपुट मिल जाएगी और फाइनली 1 मोर टीपीडीज के बाद आपको पूरा सम मिल जाएगा। यानी फर्स्ट लेवल्स में ये सारे गेट कनेक्टेड हैं, इनकी आउटपुट मिल जाएगी आफ्टर 1 टीपीडीज। आफ्टर 1 मोर टीपीडीज आपको ये आउटपुट अवेलेबल हो जाएंगी, आफ्टर 1 मोर टीपीडीज ये अवेलेबल हो जाएंगी and after 1 more TPDs overall output available हो जाएगी। तो ये आपका मान लीजिए फर्स्ट टीपीडीज है, ये आपका फिर से एक टीपीडीज है और ये आपका फिर से एक टीपीडी यानी प्रोपगेशनल डिले और ये फिर से प्रोपगेशनल डिले, यानी टोटल बहुत सारे कॉम्प्लेक्स सर्किट है, काफ़ी सारे एक्सोर एंड और gates कनेक्टेड हैं, लेकिन वो 4 डिफरेंट लॉजिक लेवल्स में कनेक्टेड हैं। तो टोटल जो टाइम लगेगा दोस्तों, कितने भी नंबर ऑफ बिट्स अवेलेबल हों, LAC adders will take only 4 times of TPDs, यानी जो टोटल टाइम लगेगा वो होगा 4 टाइम ऑफ टीपीडीज, यानी 1 2 3 एंड 4, 4 टाइम्स ऑफ प्रोपगेशनल डिले के बाद आपको डेफिनेटली आउटपुट मिल जाएगी। एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है दोस्तों कि on the basis of number of bits आप कैसे फाइंड आउट करोगे कि कितने और gates अवेलेबल हैं और कितने AND gates अवेलेबल हैं। तो इसके लिए देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे हमने 3 बिट्स का आपके सामने एक्सप्लेन किया है। 3 बिट्स के लिए 1 2 एंड 3, तो अगर आपके पास एन बिट्स हैं तो आपके पास एन और गेट यूज होंगे, ठीक है। और अगर, अ, कोई आपसे पूछे कि एंड गेट कितने यूज होंगे, तो 3 बिट्स के लिए कितना है दोस्तों, 1 2 3 4 5 6। तो इसके लिए क्या होगा दोस्तों, जैसे 3 into three plus one divide by two that is six. इसका मतलब एन बिट्स अगर आपके ऐड करने हैं with help of LAC adder, तो एंड गेट कितने यूज होंगे, that is n into n plus one divide by two, this is your AND gates. तो आई होप दोस्तों आपको बहुत अच्छे से ये समझ आ गया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में या इंजीनियरिंग सर्विसेज में कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। तो ओवरऑल कॉन्सेप्ट यही था दोस्तों कि हम चाहते थे कि जो भी पोजीशन ऑफ बिट्स को हम ऐड करें उसी पोजीशंस पे कैरी अगर हम पैरेलली जनरेट कर पाएँ तो डेफिनेटली हमारे फुल एडर्स को वेट नहीं करना पड़ेगा और हम after 4 times of TPDs output को अवेलेबल करा सकते हैं। So this is the end of the video. I hope you liked it. If you like it, please share this video to help all the engineers. Thank you so much for watching this video.